हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों जैसा कि आप जानते हैं आपके विंटर वैकेशन 1 जनवरी 2022 से शुरू होने जा रही हैं। तो बच्चों आपको holiday homework दिया गया है। बच्चों आप इस holiday homework को किस तरीके से करेंगे आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। बच्चों आपके इस होमवर्क का सॉल्यूशन डेट वाइज अपलोड कर दिया जाएगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। बच्चों ये वर्क है आपका 3 जनवरी 2022 के लिए। थीम है फैमिली वैल्यू। एक्टिविटी 1 है in winter break you will be at home with your family. बच्चों आप विंटर ब्रेक में, it means सर्दियों की छुट्टियों में अपने परिवार के साथ घर पर होगे। What are you planning to spend quality time with your family members. बच्चों आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ अपना समय स्पेंड करने के लिए क्या प्लान कर रहे हो। Mention some values you learn from your grandparents. बच्चों आप अपने दादा दादी से क्या वैल्यूज सीखते हैं, क्या मूल्य की बातें सीखते हैं, बच्चों आप इनका यहाँ पर जिक्र करेंगे, it means लिखेंगे। अब क्वेश्चन है ड्रॉ और paste a photo of your family here. बच्चों यहाँ पर ये जो स्पेस दिया गया है यहाँ पर सभी बच्चे अपने फैमिली मेम्बर्स की पिक्चर पेस्ट करेंगे या फिर ड्रॉ करेंगे। अब है बच्चों, बच्चों ये जो आपका होमवर्क है ये है 6 जनवरी 2022 के लिए। इसकी थीम है बच्चों वाटर कंजर्वेशन, जल संरक्षण। एक्टिविटी 1 है draw picture, write uses of water in daily life. बच्चों यहाँ पर आपको पिक्चर भी ड्रॉ करनी है और डेली लाइफ में वाटर का क्या क्या यूज़ होता है तो बच्चों उसके नाम लिखने हैं। जैसे कि हमें किसके लिए यूज़ करते हैं पानी को, वॉशिंग क्लॉथ्स, कपड़ों को धोने के लिए, ब्रश करने के लिए, बाथिंग के लिए। तो बच्चों यहाँ पर आप सभी इनके उपयोग लिखेंगे। अब बच्चों यहाँ क्वेश्चन है how can you save water during following activities. दी गई एक्टिविटीज़ के दौरान आप पानी को कैसे सेव कर सकते हैं। तो बच्चों हैंड वॉश करने में, बाथ नहाने में, क्लीनिंग द यूटेंसिल्स बर्तन साफ करने में, वॉशिंग क्लॉथ्स कपड़े धोने में। तो बच्चों आप किस तरीके से इस पानी का रीयूज़ कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, यहाँ पर तरीके लिखेंगे। अब बच्चे आपको होमवर्क है 11 जनवरी 2022 के लिए। थीम है एनिमल्स, जानवर। एक्टिविटी है identify different animals in the picture. बच्चों इस पिक्चर में आप अलग अलग जानवर हैं उन्हें पहचानेंगे और उनके नाम लिखेंगे। तो बच्चों यहाँ पर आप देख सकते हैं इनमें बच्चों ये जो पिक्चर है इसमें कौन कौन से एनिमल है। बच्चों मंकी है, जैसे कि यहाँ जिराफ की गर्दन है, तो बच्चों यहाँ पर इनके नाम लिखेंगे। अब बच्चों यहाँ क्वेश्चन है write the names of 5 domestic animals and 5 wild animals. बच्चों यहाँ पर आप 5 घरेलू और 5 जंगली जानवरों के नाम लिखेंगे। अब बच्चों यहाँ पर थीम है अवर नेशनल सिंबल्स, हमारे राष्ट्रीय प्रतीक। अब बच्चों यहाँ पर है activity number 1, name and draw और paste the picture of our national flag, flower, bird, tree. बच्चों यहाँ पर हमें हमारे राष्ट्रीय झंडे, तिरंगे की पिक्चर बनानी है और उसका नाम लिखना है। बच्चों हमारा राष्ट्रीय फूल कौन सा है, इट मीन्स नेशनल फ्लावर कौन सा है, यहाँ पर पिक्चर ड्रॉ करेंगे और उसका नाम लिखेंगे। नेक्स्ट बच्चों हमारी नेशनल बर्ड कौन सी है, तो बच्चों उसकी पिक्चर ड्रॉ करेंगे और नाम लिखेंगे। नेशनल ट्री की पिक्चर बनाएंगे और बच्चों यहाँ पर बनाएंगे नेशनल एनिमल की पिक्चर और उसका नाम लिखेंगे। अब बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन है sing a patriotic song, recite a poem. बच्चों यहाँ पर आपको एक देशभक्ति सॉन्ग गाना है या फिर कोई कविता गानी है। अब बच्चों ये जो आपका वर्क है ये है 14 जनवरी 2022 के लिए। थीम है respect towards household work, घरेलू कार्यों के प्रति सम्मान। तो बच्चे यहाँ पर एक्टिविटी 1 है, you may have seen that many times in your house. आपने कई बार अपने घर में देखा होगा। Your house are not properly placed due to overloaded work on your parents. आपके पेरेंट्स पर बहुत ज़्यादा कार्य होने के कारण आपका घर जो है सही नहीं है। Help your parents to place the things like books, clothes, shoes, pots etcetera at appropriate places. बच्चों आप अपने माता पिता की इन चीज़ों को रखने में, सही जगह रखने में मदद करेंगे। Draw and colour the thanks card for your parents. बच्चों यहाँ पर आप थैंक्स कार्ड अपने माता पिता के लिए ड्रॉ करेंगे और उसमें सुंदर से रंग भरेंगे। अब बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन 1 है, इन योर फैमिली, आपके परिवार में all members perform different works, सभी लोग अलग अलग कार्य करते हैं। Give the answers of following questions. अब दिए गए क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। क्वेश्चन है who cooks the food very well, कौन अच्छे से खाना पकाता है आपके घर में? तो बच्चों आपकी मदर पकाती हैं या फिर कोई अन्य, तो बच्चे यहाँ पर मदर लिखेंगे, या फिर यदि आपका कोई अन्य सिस्टर या फिर बड़ी सिस्टर करती हैं तो बच्चे यहाँ पर सिस्टर लिखेंगे। Who earns the money for family, परिवार के लिए धन कौन कमाता है? तो बच्चे जो भी कमाते हैं तो उस रिलेशन को यहाँ पर लिखेंगे। Who washes the clothes well, कपड़े कौन अच्छे से धोता है। Who is very good in studies in your family, आपके घर में पढ़ाई में कौन अच्छा है। तो बच्चों ये है आपकी holiday homework की वर्कशीट। बच्चों इसका सॉल्यूशन डेट वाइज अपलोड कर दिया जाएगा। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.